Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं रश्मि सचान और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों, हम सभी को आजकल घर पर घी बनाना बहुत ही झंझट का काम लगता है। मक्खन कौन मक्खन बनाए, कितनी देर में मक्खन निकलेगा। ज़्यादातर लोगों को प्रॉब्लम आती है कि वो मलाई तो स्टोर करते हैं लेकिन उनका मक्खन नहीं निकल पाता है, फिर उनका घी नहीं अच्छा बनता है। सो आज आपको यहाँ पर एक डिटेल रेसिपी दे रही हूँ, बहुत ही आसान है। जिसने कभी मक्खन नहीं बनाया होगा, घी नहीं बनाया होगा, वो भी बना लेगा। तो यहाँ देखिए मेरे पास है मलाई जो मैंने स्टोर करके रखी हुई है। एक बड़ा कटोरा ये मलाई है, एक किलो के लगभग मलाई होगी। तो आप मलाई में दही मिलाएं या ना मिलाएं कोई दिक्कत नहीं है, मक्खन फिर भी निकलेगा आपका और वो भी ज़्यादा निकलेगा। तो सबसे पहले हमने स्टोर करी हुई मलाई को ले लेना है मिक्सी वाले जार में। तो मिक्सी का जार आपको कौन सा लेना है, जो सबसे बड़ा होता है, जिसमें बनता है जूस, ब्लेंडर जो होता है। तो अब इसमें क्योंकि सर्दी है तो हमने नॉर्मल पानी डाला है, गर्मी होती तो हम बर्फ़ वाला ठंडा पानी डालते। थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और मिक्सी ग्राइंडर में हम इसे इस तरीके से लगा लेंगे मशीन में। और इसके बाद में ऊपर का ढक्कन थोड़ा सा दबा करके रखेंगे और मशीन को चालू करेंगे। तो मशीन चालू करने के बाद में इसे हम थोड़ा ही चलाएंगे, दो चार पाँच सेकंड के लिए चलाएंगे और फिर इसका हालचाल पूछेंगे। ढक्कन खोल करके देखेंगे कि क्या इसको चाहिए, यानी कि अगर ये ज़्यादा गाढ़ी लगेगी तो इसका मतलब है कि इसको और पानी चाहिए। लेकिन गर्म पानी का इस्तेमाल मिक्सी से घी निकालने में कभी भी नहीं होता है। सर्दी में नॉर्मल पानी, गर्मियों में ठंडा पानी। तो अभी देखिए कई बार होता है कि जो मल, जो हमारा मक्खन है वो तुरंत निकल आता है। कई बार क्या होता है इसको एक एक डेढ़ मिनट लग जाते हैं, इससे थोड़ा ज़्यादा घुमाना पड़ता है मशीन को। सो अब यहाँ पर आप इस तरीके से चलाते रहिए, थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहिए। देखिए ऊपर कैसे एकदम जो है मक्खन अब हमारा ऊपर आ गया है, लेकिन अभी दानेदार मक्खन नहीं आया है। जिस तरीके का मक्खन होता है ये थोड़ा सा फोम टाइप का है। तो इसका मतलब होता है कि अगर मिक्सी में जगह है या ज़्यादा ये गाढ़ा है, मिक्सी को घूमने में, मशीन चलने में दिक्कत आपको समझ में आ रही है कि लोड ज़्यादा ले रही है, तो आप थोड़ा थोड़ा पानी करके डाल दें। जितनी जगह हो, जितना आ सके कि बाहर ना फेंके उतना डाल दीजिए, फिर से चला दीजिए, बस चलाते रहिए कंटिन्यू। और आप देखेंगे कि इस तरीके से जो है आपको ढक्कन के ऊपर से ही पता चल जाएगा कि मक्खन कुछ इस तरीके से बिल्कुल ऊपर आ जाएगा, छोटे छोटे पहाड़ से बन जाते हैं मक्खन के। यही शाइन होता है कि जो मक्खन है वो हमारा परफेक्ट तरीके से निकल आया है। सो अब हम बस मिक्सी को हटा करके बाहर निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कितना अच्छा मक्खन जो है, बटर जो है वो निकल के आया है। सो, अगर आपने मलाई में दही मिलाया होगा तो जो आपका ये जो मक्खन बनेगा, इसे आप सफ़ेद मक्खन जो रहेगा नॉर्मल रहेगा, लेकिन अमूल वाला जैसा मक्खन आपको चाहिए तो मलाई में दही ना मिलाएं जब मलाई स्टोर करें। फिर जो आप मक्खन बनाएंगे उसमें थोड़ा सा नमक मिला लीजिए, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए, अमूल वाला जो बटर होता है वो बन के तैयार हो जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए मैं निकाल रही हूँ, आप देख लीजिए कि जो जिस कटोरे में हमने मलाई ली थी उसी कटोरे में हम ले रहे हैं यहाँ पे मक्खन। और आप देखिए मक्खन कितना सारा निकला है। अब क्योंकि मैं तो रहती हूँ सिटी में, तो सिटी में जो दूध मिलता है, जो दूधिए होते हैं, तो आप सब जानते हैं कि कितना पतला होता है, कितना ज़्यादा पानी मिला हुआ होता है और क्या-क्या मिला होता है पता नहीं, कह नहीं सकते, तो उसमें मलाई भी नहीं पड़ती है दोस्तों। लेकिन अगर गांव देहात या अगर आप कहीं ऐसे आपको अच्छा दूध मिल रहा है तो उस दूध में बहुत ही अच्छी मलाई निकलती है। मलाई अगर आपको अच्छे से निकालनी है घी बनाने के लिए तो आप दूध को हमेशा ही धीमी आंच में गर्म किया करें और गर्म करने के 10 12 15 मिनट बाद दूध को जो है फ्रिज में रख दिया करें, उससे जो है मलाई बहुत ही मोटी आ जाती है। और अब देखिए यहाँ पे मक्खन को थोड़ा थोड़ा सा दबा करके जितना एक्स्ट्रा इसमें ये हमारा लिक्विड है, जो छाछ है, इसे हम इस तरीके से हटाते जाएंगे। फिर आप इसे ठंडे पानी से धो लीजिए। सर्दी हो या गर्मी, इसी तरीके से निकालना होता है। बस ध्यान इस बात का रखना होता है कि गर्मियों में आपको फ्रिज वाला ठंडा पानी यूज़ करना होता है। बर्फ़ वाले पानी से खूब अच्छे से इसकी धुलाई करें, अच्छे से धो लें। ज़रूरत पड़े तो किसी बड़े बर्तन में भी आप इसे ट्रांसफ़र कर लें। जितना अच्छे से आप मक्खन को धोएंगे उतना इसका एक्स्ट्रा जो छाछ रहता है इसमें वो निकल जाएगा। तो आप जब घी बनाएंगे तो घी आपका उतना ही जल्दी बन जाएगा। नॉर्मल अगर आपको घी बनाने में 20 मिनट लगते हैं तो इस तरीके से बनाने में आपको 8 से 10 मिनट के अंदर ही घी निकल आएगा और बहुत ज़्यादा साफ़ घी निकलेगा, वेस्टेज बहुत कम से कम होगी। अब एक और चीज़ है, मैंने अभी रिसेंट में वीडियो शेयर करी थी कि जहाँ पर हम जब आ, मलाई जो हम जब मक्खन निकालते हैं तो जो मट्ठा बचता है मिक्सी में नीचे जो छाछ बचता है उससे आप पनीर भी फाड़ सकते हैं। लेकिन वो वीडियो आप जाके देख लीजिए कि किस तरीके से आप जो है आपको कैसे मलाई स्टोर करनी होती है कि आपका जो मट्ठा बचता है उससे आप बहुत ही अच्छा पनीर बना सकते हैं। सो देखिए यहाँ पर मक्खन निकल चुका है, खूब अच्छे से मक्खन को धो लिया है, निचोड़ लिया है, जिससे कि इसमें कोई भी छाछ या पानी ना रहे। तो चलिए अब बना लेते हैं इस मक्खन से हम घी। तो कढ़ाई रख ली है मैंने गैस पर और अब हमें गैस में सॉरी कढ़ाई में डाल देने हैं अपना जो भी मक्खन है। अगर आपके पास पहले का भी कुछ मक्खन रखा हुआ है, ज़रूरी नहीं है कि आप जब मक्खन निकालें तो उसका घी बना लें। अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप मक्खन को धो करके एयर टाइट डब्बे में बंद करके फ्रिज में रख लीजिए। पंद्रह दिन से लेके एक महीने तक इस मक्खन को कुछ नहीं होने वाला है। अगर ज़्यादा दिन के लिए रखना चाहते हैं तो फ्रीजर में भी डाल सकते हैं। और ऐसे ही आप हफ्ते दर हफ्ते मलाई से मक्खन निकाल के स्टोर करते रहिए। जब ढेर सारा मक्खन हो जाए तो आप एक बार में इसका घी निकाल लीजिए, तो आपको बहुत सारा घी जो है मिल जाएगा। सो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। अगर आप ताज़ा ताज़ा खाना पसंद करते हैं तो आप हर हफ्ते हर जो भी आप जितने दिन में आपको लगता है कि अब मलाई से मक्खन निकाल लेना चाहिए, घी बना लेना चाहिए, तो आप बना सकते हैं। अब मलाई यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बटर है जो हमने अभी निकाला है ये धीरे धीरे करके पिघल रहा है। सो दोस्तों कुछ भी नहीं करना होता है घी बनाने में, बस जो हमने मक्खन लेना होता है बीच बीच में चला दिया जाता है कि नीचे ना लग जाए और बस धीमी आंच में या मीडियम फ्लेम पे पकाते रहना होता है, पकाते रहना, पकते पकते ये खुद ब खुद कुछ इस तरीके से घी इसमें ऊपर तैरने लग जाता है। और जो है जो नीचे जो ये मावा जैसा जो ये वेस्टेज आइटम होता है ये जो रह जाता है ना, तो बस इतना ध्यान रखना होता है कि ये जो वाइट कलर का मावा या खोया जैसा जो नीचे दिख रहा है उसे हमें ब्राउन करना होता है। और उसे ब्राउन करने के लिए आपको घी में, घी को धीमी आंच में पकाना चाहिए। ज़्यादा तेज़ आंच कर देंगे तो वो जो मावा रहता है वो जल जाएगा और आपके घी का जो रंग है वो बहुत ही ज़्यादा गहरा हो जाएगा और स्वाद भी बदल जाएगा। तो आप देख सकते हैं घी का कलर कैसे पीला था पहले और अब जो है ये हल्का सा डार्क गोल्डन टाइप जो है हो गया है, येलो से ये गोल्डन में चेंज हो गया है। और आप देखिए बीचों बीच जो मावा है उसका भी कलर ब्राउन हो गया है। थोड़ी देर और आप पका देंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा, लेकिन हम और ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि घी अभी बहुत ज़्यादा गर्म है और कुछ देर तक ये ऐसे ही पकता रहेगा। तो बस देखिए घी से हमारा जो है कुछ इस तरीके का, आप देखिए जब ऐसी स्टेज हो जाए तो आपको घी कुछ देर बाद आप घी छान लें। और घी जब भी छानें तो स्टील की छन्नी या कॉटन के कपड़े से ही छानें, प्लास्टिक की छन्नी का इस्तेमाल ना करें। और ज़्यादा गरम गरम बिल्कुल घी कभी ना छानें, उससे आपका दाना नहीं पड़ेगा सही से। और अगर आप इसमें चाहें तो घी को बनाते समय इसमें थोड़ा सा आप जो है एक पिंच हल्दी मिला सकते हैं, बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। आपका देसी घी बन के तैयार है। आपको आज की रेसिपी और वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और वीडियोस को देखते रहने के लिए।